Madhya pradesh में कोरोना संक्रमण की रफ्तार अब डराने लगी है। हालात ये हैं कि Madhya pradesh के 3 शहरों में इंदौर, भोपाल और जबलपुर हर रविवार लॉकडाउन तो लगेगा ही, लेकिन इसके साथ ही जिस तेजी से मामले बढ़ रहे हैं, मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan को एक नया फैसला लेना पड़ा है। अब सरकार सिर्फ लॉकडाउन ही नहीं बल्कि लोगों को जागरूक करने के लिए एक संकल्प अभियान भी चलाने जा रही है, जिसके तहत 23 मार्च को सुबह 11 बजे और शाम को 7 बजे 2 मिनट के लिए पूरे Madhya pradesh के सभी 52 जिलों में सायरन बजाए जाएंगे। ये संकल्प रहेगा कि लोग घरों से बाहर निकले तो मास्क पहने, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और कोरोना प्रोटोकॉल्स और गाइडलाइंस का पूरी तरीके से सख्ती से पालन करें, ताकि कोरोना संक्रमण की ये जो रफ्तार बेलगाम होती जा रही है उसे रोका जा सके। ये जो संकल्प अभियान है, इसको शुरू करने के पीछे की सबसे बड़ी वजह है Madhya pradesh में तेजी से बढ़ता कोरोना का ग्राफ। अगर हम बात करें बीते 24 घंटों की, तो पूरे Madhya pradesh में करीब 1322 कोरोना के नए मामले सामने आए हैं, जिसमें सबसे ज्यादा मामले अकेले राजधानी भोपाल से हैं, जहां कुल 382 नए कोरोना पॉजिटिव सामने आए हैं। वहीं इंदौर की बात करें तो वहां भी आंकड़ा 326 नए कोरोना पॉजिटिव तक पहुंच चुका है। तो जबलपुर जो तीसरा सबसे बड़ा हॉटस्पॉट है, वहां 108 नए मामले सामने आए हैं। सरकार की जो सबसे बड़ी चिंता है वो ये कि पॉजिटिविटी का जो रेट है वो बढ़कर पहली बार इस साल में 5.7% तक पहुंच गया है और यही वजह है कि एक्टिव केसेस की संख्या भी बढ़कर 8000 तक पहुंच गई है, जो कि साल 2021 में सबसे ज्यादा है। और इसीलिए खुद मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan ये स्वीकार कर रहे हैं कि कोरोना जिस तेजी से फैल रहा है ये सरकार के लिए एक बड़ी चिंता की बात है। हालांकि उन्होंने स्पष्ट किया है कि व्यावसायिक गतिविधियों को बंद करने के पक्ष में वो नहीं है, लॉकडाउन के पक्ष में नहीं है, लेकिन यदि कोई चारा नहीं बचा तो फिर सख्त कदम उठाने होंगे। कैमरामैन इरशाद खान के साथ रवीश पाल सिंह, भोपाल।